मोदी जी उस जमाने में पटेल डॉमिनेटेड गुजराती पॉलिटिक्स में एक तरह से OBC नेता की तरह जाने जाते थे, मुझे अभी भी याद है 1995 में जब BJP पहली बार गुजरात में जीती थी, छोटा सा ओफिस था उनका खानपूर में मोदी जी बाहर बैठे थे, खाकरा खा रहे थे, बड़े नेता BJP के, शंकर सिंग, वागेला, केशु भाई, पटेल, सुरेश, बैता, अंदर की रूम में बैठे और मैं मोदी जी के साथ बाहर बैठा हूँ, मैं तरेंदर भाई को कहता हूँ, क्योंकि उनका काफी योगदान था उस विक्ट्री में, उन्होंने बिल्कुल मैनेजमेंट उस विक्ट्री की की थी, वो मुझे कहते हैं, नहीं वो बड़े लग, उनको बैठने दीचे, मैं उनको बुलाए नहीं गया था उस मीटिंग में, आप सोचिए, अब यही है न, 1987 में मोदी जी पहली पार एक तरह से अपनी एक पहचान बनाते हैं, 87 में, म्यूंसिपल इलेक्शन होता है एमदाबाद में, और वो क्या करते हैं, हर जली डुकड में जाकर, पोस्टर्स है, सोचिए, हमिच्छा, अब मेरे दोस्त यही बात है, कई नेताओं को यह पता चलना चाहिए, आज वो इस लेवल पर पहुच गया है, लेकिन कहां से आये हैं, यह जर्नी है लाई, यह कोई वन डे मैच नहीं है, पॉलिटिक्स, यह 40 साल से वहां बैठे हुए, यह 40 पज जया साल का परिश्रम है, यू गेनोट डिनाइटा।